सभगोतों लेकिन अगर पहुत होता है् लेकिन अगर सेहत के लिहास से दिखा जाए तो चीखो का सेमन हमारे लिए काफी बहात्रे साबित होता है लेकिन आजकल की बदलती ताइफ इस्टाइल और बड़ते परदूशन के कारण हमारे बालों पर पेहादी नकरात्म असर परता है जिसके कारण हमारे बाल का फिरूखे और बेजान दिखाई देते हैं जाद ही तूटने लगती है यानि जण्डा शुड़ो हो जाते हैं टेंट समस्या भोना टो लाजमिट अगर आप इसके लिए के समस्यां शमल करते हैं तो इसके प्रिजल के बीज limits को द्यार करें लेकिन उससेidal और पोबटा दें कि चीकों के बीज में ऐसे गुड मौजूद होते हैं जो आपकी बालों के लिए काफी हद तक लाबदा एकसीद होते हैं अब इस पेश्ट में आरंडी के तेल के कुछ बूंदों को मिला कर इसका एक मिश्रण तयार करें और इसको अपने सिर में लगा कर करीब अंदस से पंदा मता में मौजूद होते हैं जिसके सेवन से आपके सरीर में फ्री रेडिकल्स को रोकने में काफी हद तक मददकार होते हैं जिसके कारण आप इसके न पर पढ़ी जुर्यों से असानी से निजाद पा सकते हैं साथ ही बढ़ती हुमर की जुर्या आपके चहरे पर दिखाई नहीं देती कुरन हेल्टाइक्स से रानिके रिपोर